नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बात करूंगा रामगोपाल वर्मा के बारे में। रामगोपाल वर्मा के बारे में यह कंप्लीट वीडियो नहीं है। इस वीडियो में मैं बात करूंगा सिर्फ रामगोपाल के उस बयान के बारे में जो उसने हाल ही में Dawood के लिए दिया है। रामगोपाल वर्मा की एक नई मूवी आ रही है जिसका नाम है डी कंपनी, यानी Dawood कंपनी, जिसमें Dawood का ही एक बार फिर से गुणगान होने वाला है, जैसा ये हमेशा अपनी फिल्मों में करता रहता है। दरअसल इसकी नई फिल्म के लिए एक पत्रकार ने इससे सवाल किया कि आप Dawood पर इतनी ज़्यादा फिल्में क्यों बनाते हैं, तो इसने जवाब दिया कि मैं Dawood का शुक्रगुजार हूँ, Dawood का एहसानमंद हूँ। इसने आगे कहा कि इसे अपनी फिल्मों के हिट कराने के लिए Dawood से ज़्यादा अच्छा सब्जेक्ट मिलता ही नहीं है। लेकिन सवाल आता है कि अगर Dawood फिल्मों को हिट कराने की गारंटी है तो इसकी मैक्सिमम फिल्में फ्लॉप क्यों होती है, जबकि इसकी ज़्यादातर फिल्में या तो Dawood पर आधारित होती है या अंडरवर्ल्ड पर। रामगोपाल वर्मा ने बयान में आगे बताया कि डी कंपनी जो मूवी बन रही है, जो इसकी फिल्म है, वो 100% सच्चाई दिखाई जाएगी उसमें। इसने बताया कि ये अपनी पहले की फिल्मों में Dawood, छोटा राजन और अबू सलेम से दुश्मनी को दिखाता था, लेकिन फोकस पहले भी Dawood पर था और अभी भी इसका जो फोकस है वो Dawood पर है। इस देश में सीबीआई है, एनआईए है, रॉ है, लेकिन कोई भी ये पता नहीं कर पा रहा है कि ये Bollywood या कलाकारों का Dawood या अंडरवर्ल्ड से इतना प्रेम क्यों है, क्यों ये लोग Dawood Dawood करते रहते हैं और क्यों ये हर चार छः महीने में दुबई भागते हैं। रामगोपाल जो है हिंदी के साथ में तमिल, तेलुगु और मलयालम लैंग्वेज में भी फिल्में बनाता रहता है। पिछले कुछ सालों में रामगोपाल का नाम आपने भले ही ना सुना हो या हो सकता है बहुत कम सुना हो, लेकिन रामगोपाल जो है साउथ की इंडस्ट्री में लगातार एक्टिव है। खुलेआम Dawood पर फिल्में बनाता है, उसके समर्थन में बयान देता है और ये कहता है कि ये Dawood का एहसानमंद है। क्या कोई ऐसे फिल्म मेकर से पूछताछ करेगा कि Dawood से इसका क्या कनेक्शन है, क्यों ये Dawood का इतना गुणगान करता रहता है? दरअसल रामगोपाल समेत जो है Bollywood में ऐसे ढेरों फिल्म मेकर हैं जिनकी फंडिंग रेगुलर दुबई से आती है और फंडिंग आने का कारण सिर्फ एक ही होता है कि Dawood का और बाकी जो अंडरवर्ल्ड के डॉन हैं उनका गुणगान करना। रामगोपाल की फिल्में या तो अंडरवर्ल्ड पर आधारित होती हैं या राजनीतिक और अंडरवर्ल्ड के रिश्ते पर। इसके बावजूद ये लोग एक इज्जतदार नागरिक हैं। रिया चक्रवर्ती जब गिरफ्तार हुई थी तो आप सबको याद होगा कि उसकी गिरफ्तारी पर इसे भी जो है सबसे ज़्यादा मिर्ची लगी थी। ये ऐसे लोगों को समर्थन देता है जो गलत हैं, जो कातिल हैं, जो समाज के दुश्मन हैं और फिर भी इनकी समाज में इज्जत है। ये सारा खेल पैसे का है। पैसा हो तो जो मर्जी करो, फिर भारत का कोई भी कानून आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। रामगोपाल वर्मा के इस Dawood PREM पर आपकी क्या राय? अपनी राय ज़रूर बताना। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।